नमस्कार दोस्तों, मैं उमेश आप सभी का अपना यूट्यूब चैनल में फिर से बहुत बहुत स्वागत करते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि बिहार में पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप के लिए फॉर्म जो है ऑनलाइन मोड में फिल किए जा रहे हैं। जो भी S C S T candidate हैं उनको जो है मौका दिया जा रहा है कि आप जो यहाँ पे फॉर्म को फिल कर लीजिए, लेकिन B C E B C candidate के लिए अभी फॉर्म अप्लाई नहीं हुआ है। अब इसमें जो है तीन अपडेट निकल के आए हुए हैं, तो अगर आप भी Bihar Post Matric की अपडेट को जानना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, तो इस वीडियो को कंटिन्यू कर सकते हैं, देख सकते हैं कि आखिर ये तीन अपडेट क्या है और आपको इसको किस तरह से सही करने हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कि एप्लीकेशन का जो Last Date है वो क्या रखे गए हैं, क्योंकि Last Date यहाँ पर रिसेंटली बढ़ाए भी गए हैं, किन के लिए बढ़ाए गए हैं उसके रिगार्डिंग भी हम बात करेंगे। साथ ही साथ काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको लॉगिन करने में प्रॉब्लम हो रहा है, तो उसको कैसे सॉर्ट आउट किया जा सकता है। साथ ही साथ यहाँ पे जो ईबीसी और बीसी कैंडिडेट है जिनके लिए अभी फॉर्म स्टार्ट नहीं हुआ है, उनका फॉर्म जो है कब से स्टार्ट होगा, इसके रिगार्डिंग क्या अपडेट है, तो सभी जानकारी जो इस वीडियो में आपको हम क्लियर करके बताएंगे। तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखिएगा और वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले अपडेट के बारे में हम बात कर लेते हैं कि जो डेट बढ़ाए गए हैं, Last Date इसका, वो किन के लिए बढ़ाए गए हैं और कब तक बढ़ाए गए हैं। देखिए, आप सभी जानते हैं कि Bihar Post Matric Scholarship के पोर्टल पर केवल अभी S C S T candidate के लिए फॉर्म फिल किए जा रहे हैं। 5 दिसंबर 2022 तक जो है इसका Last Date रखे गए थे, लेकिन अभी जो है शिक्षा विभाग के द्वारा अपडेट आया हुआ है और साफ साफ कहा गया है कि इसका जो डेट है 31 दिसंबर 2022 तक कर दिए गए हैं only S C S T candidate के लिए, क्योंकि अभी ईबीसी और बीसी कैंडिडेट के लिए फॉर्म भी फिल स्टार्ट नहीं हुआ है, तो उसका Last Date के बारे में हम बात ही नहीं करेंगे। तो केवल जो S C S T candidate है उनका जो Last Date है फॉर्म फिल करने का 31 दिसंबर 2022 तक बढ़ा दी गई है। ठीक है, अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि जो भी लॉगिन करने में प्रॉब्लम हो रहा है, जैसे कि काफ़ी सारे जो S T S T candidate हैं जिन्होंने फॉर्म को फिल कर लिया है, उनका सारा चीज़ वेरीफाई भी हो गया है, लेकिन लॉगिन करने जा रहे हैं तो data not found, record not found क्या है, उनका जो है प्रॉब्लम का सामना उनको करना पड़ रहा है। अब ऐसे में काफ़ी सारे जो है कैंडिडेट इसके रिगार्डिंग आए दिन मैसेज भी करते हैं, कमेंट भी करते हैं और पूछते रहते हैं कि इसको हम कैसे सही करें। तो इस पे तो कोई प्रॉपर वीडियो बनाने की आवश्यकता नहीं है और ना थी, क्योंकि ये जो है साइट का प्रॉब्लम है, आपके तरफ से कुछ भी दिक्कत नहीं है। क्योंकि कई बार क्या होता है कि साइट पे ज़्यादा लोड होने के चलते, सर्वर पे ज़्यादा लोड होने के चलते ये समस्या जो है क्रिएट हो जाता है। तो इसलिए इसमें आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है, कोई भी आपको कोई ट्रिक नहीं बता देगा जिससे आप लॉगिन कर पाएंगे। ये साइट का समस्या है, सर्वर का समस्या है, आपको वेट करने हैं, ये धीरे धीरे सही हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि रिसेंटली इसका Last Date भी बढ़ाए गए हैं, तो सर्वर पर लोड होने के चलते ही बढ़ाए गए हैं। तो थोड़ा सा आपको पेशेंस बना कर रखना है, हर चीज़ में आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। तो इसका कोई सोल्यूशन नहीं है, ये वेबसाइट का प्रॉब्लम है, सर्वर का एरर है और धीरे धीरे सही हो जाएगा। तो दूसरा भी हमने जानकारी आपको क्लियर करके बता दिया। अब लास्ट में दोस्तों आपको हम बता देना चाहेंगे कि जो B C E B C candidate है उनका फॉर्म कब से फिल होगा या फिल होगा कि नहीं होगा, क्योंकि आप में से काफ़ी सारे लोग जो है इसके लिए भी कमेंट करते हैं। हम आपको बता दें कि इससे पहले भी मैंने वीडियो बनाकर आपको जानकारी दिया था कि इसका जो है फॉर्म हंड्रेड टेन परसेंट फिल होगा, आपको वेट करने हैं। क्यों वेट करने हैं? क्योंकि B C E B C candidate जो है काफ़ी है एस सी एस टी के कंपेयर में, तो इसलिए पहले एस सी एस टी का जो है यहाँ पे फॉर्म को फिल करवा लिया जा रहा है क्योंकि सर्वर पर ज़्यादा लोड ना पड़े, और उसके बाद हो सकता है कि E B C B C candidate को भी यहाँ पे मौका दिया जाएगा कि आप भी यहाँ पे फॉर्म को फिल करें। तो आपको वेट करने हैं, जैसे ही इसके रिगार्डिंग कोई अपडेट निकल के आता है, अभी तो फिलहाल कोई अपडेट है नहीं, अपने से कुछ कह पाना मुश्किल है कि कब से शुरू होगा कब से शुरू नहीं होगा, तो आप लोग थोड़ा सा वेट करिए, ठीक है। जैसे ही इसके रिगार्डिंग कोई ऑफिशियल सूचना निकल के आता है तो आपको सबसे पहले अपडेट दे दिया जाएगा कि इस दिन से जो है फॉर्म फिल स्टार्ट हो रहे हैं B C B C candidate के लिए, और कब तक इसका Last Date रखे जाते हैं वो भी उसमें मेंशन किया जाएगा। तो आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। सबसे पहले एस टी एस टी के जो भी फॉर्म फिल कर रहे हैं उसे थोड़ा सा सीख लीजिए कि किस तरह से फॉर्म फिल हो रहा है, किस तरह से रजिस्ट्रेशन हो रहा है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लग रहे हैं, ये सारे चीज़ आप तैयार रखिए। जैसे ही फॉर्म स्टार्ट होता है तो आप जो है फॉर्म को यहाँ पे फिल कर सकते हैं। लास्ट में जाते जाते आपसे हम कहेंगे कोई एस सी एस टी का कैंडिडेट है जिन्होंने रजिस्ट्रेशन कर लिया है और उसका रजिस्ट्रेशन का टोटल चीज़ वेरीफाई हो गया है, तो मुझे एक यूज़र नेम पासवर्ड चाहिए आगे का प्रोसेस बताने के लिए, इसलिए मैंने वीडियो नहीं बनाया हुआ और ना ही आपको जानकारी दिया हुआ है, क्योंकि मेरे पास यूज़र नेम पासवर्ड किसी का है ही नहीं। और जब मैंने फॉर्म फिल किया था वो डेमो फॉर्म था, तो वेरीफाई तो ऑटोमेटिकली होगा नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर कोई छात्र छात्राएँ हैं जो इच्छुक है देना चाहते हैं तो एक वीडियो बनाने के पर्पज़ के लिए मुझे जो है यूज़र नेम पासवर्ड चाहिए, और वो जो है कमेंट सेक्शन में आपको बिल्कुल भी नहीं देना है, मुझे मेल कर सकते हैं, ठीक है। मेल कर दीजिएगा, वहाँ से हम उसको मेल से रिप्लाई करेंगे और वहाँ से लॉगिन करके फॉर्म फिल करके बताएंगे कैसे आपको फॉर्म को फिल करना है वेरिफिकेशन होने के बाद लॉगिन करके। तो प्लीज़ एक कोई बंदा आप चाहें तो मेल कर सकते हो। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिए और आपके मन में किसी प्रकार का कोई भी सवाल होगा तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं।